नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों 4 जुलाई का 1st Shift SSC CHSL exam हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग 4 जुलाई के 1st Shift में पूछे गए टोटल 25 GK, GS और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन देखेंगे। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है पिछले वाले शिफ्ट में रिपीट किए गए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आप railway NTPC, group D, loco pilot, junior engineer या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके लिए ये एल बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लाया हुआ है। इसमें आपको 4000 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे, जिसमें आपको ऑनलाइन के क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू मिलेंगे और जितने भी सॉल्यूशन दिए गए हैं ना वो सबके सब ट्रिक के साथ दिए गए हैं, सो दैट आप एग्जाम में कम टाइम में अच्छे नंबर स्कोर कर पाए। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट दिया जाता है, जिससे आप परख सकते हैं कि आप कितनी तैयारी किए हैं। साथ ही साथ रेलवे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के पेपर जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इस बुक की कीमत सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपये है। अगर आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है बुक खरीदने का, उससे खरीदेंगे तो आपको पैंतीस रुपये मिल जाएगा। ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बुक मैंने ही पढ़ी हुई है, बुक बहुत ही अच्छी है, बुक आप जरूर खरीद लें। अगर आपको बुक खरीदना है तो नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन, उसमें किताब खरीदने का लिंक दे दिया गया है, तो उस लिंक से आप जरूर खरीद लें, आपको सिर्फ पैंतीस रुपये में ये किताब मिल जाएगी। कि ड्राई सेल में कौन सी एनर्जी स्टोर्ड होती है, कौन सी एनर्जी जो है सुरक्षित रहती है, संरक्षित रहती है। तो ड्राई सेल में केमिकल एनर्जी यानी रासायनिक ऊर्जा जो है वह सुरक्षित रहती है। अगर आप टॉर्च देखते हैं जिसमें बैटरी रहती है, बैटरी में जो ड्राई सेल होते हैं उसमें केमिकल एनर्जी रहता है और जो, जो है बाद में लाइट एनर्जी में बदल जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, केमिकल एनर्जी यानी रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि जो साधारण मनुष्य होते हैं, जो एडल्ट होते हैं, 18 प्लस जिनका एज होता है, उनका जो ब्लड प्रेशर, मानव शरीर में ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो 120/80 होता है। ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन पूछा गया था शेरिल, शेरियल पेंटिंग के लिए कौन सा राज्य जाना जाता है, तो शेरियल पेंटिंग के लिए तेलंगाना राज्य, जो कि 29वां राज्य है हमारा, वो जो है फेमस है शेरियल पेंटिंग के लिए, तो ये आप जरूर याद रख लें। अगला क्वेश्चन यहाँ से ये भी पूछा था कि 29वां राज्य कौन सा नया बना था, तो 29वां राज्य तेलंगाना ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन अवार्ड से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि 2018 का स्मिता पाटिल मेमोरियल खिताब किसे मिला, तो यह मिला है अनुष्का शर्मा, एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा को 2018 का स्मिता पाटिल मेमोरियल खिताब मिला है। तो अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे मैंने वीडियो बना कर रखा हुआ है, वीडियो का, अ, डिस्क्रिप्शन चेक करें, आपको वहाँ पे मिल जाएगा बहुत सारा लिंक, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट पर अगर आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे videos को GK GS के मिल जाएंगे।
तो जरूर देख लें क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन रिपीट किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन पूछा है कि मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर में पाया जाने वाला सबसे मजबूत हड्डी टूथ एनामेल यानी दांत की परत है। ये जो है मानव शरीर में सबसे मजबूत हड्डी होती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि क्रिप्टॉन का परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर क्या है? तो पिछले बार भी एग्जाम में एटॉमिक नंबर से क्वेश्चन पूछा था। तो जितने भी पीरियोडिक टेबल है उसमें एटॉमिक नंबर सबका याद कर लें। कार्बन हो, ऑक्सीजन हो, हाइड्रोजन हो, ग्रुप सात में जितने भी एलिमेंट हो जो इसको इनर्ट गैस यानी निष्क्रिय गैस कहते हैं उसका नाम भी याद कर लें। तो क्रिप्टॉन के यहाँ पर राइट आंसर क्या जाएगा? क्रिप्टॉन का राइट आंसर है यहाँ पे एटॉमिक नंबर थर्टी सिक्स हो जाएगा। यहाँ से और एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि क्रिप्टॉन जो है पीरियोडिक टेबल में आवर्त सारणी में कौन से ग्रुप का एलिमेंट है? तो ये ग्रुप सात है जो कि निष्क्रिय गैस होते हैं। तो कौन कौन से हैं वहाँ पे? Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये जो है एलिमेंट जो है यहाँ पे ये इनर्ट गैस है। इनर्ट गैस कैटेगरी में यानी सातवें घर में, सातवें ग्रुप में रखा गया। अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया गया था आज का कि हेरिडिटी की इकाई क्या है? तो आनुवंशिकता की इकाई क्या है? तो वो जीन्स है, जीन। ये आपको याद रखना है। अगर पूछ दे who is the father of heredity, तो हेरिडिटी खोज किसने की, आनुवंशिकता की खोज किसने की? तो इन्होंने किया ग्रेगर जॉन मेंडल ने, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया। ये आपको याद रखना पड़ेगा, या शॉर्ट में मेंडल भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था आज के 1st Shift में कि उत्तराखंड में स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, किसे नियुक्त किया गया है? तो ये अक्षय कुमार, एक्टर अक्षय कुमार को उत्तराखंड के स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो ब्रांड एम्बेसडर से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आज का जो इंसुलिन, यहाँ से देखिए इंसुलिन की खोज किसने की, जनरल साइंस से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया, देखने को मिला। तो इंसुलिन की खोज फ्रेडरिक बैंटिंग ने की थी। तो चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें ये ऑप्शन भी था, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन है राणा प्रताप सागर डैम यानी राणा प्रताप सागर बांध जो है किस नदी पर स्थित है? तो यह है चंबल रिवर यानी चंबल नदी पर स्थित है। तो बांध से लेकर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। एक क्वेश्चन पूछ दिया गया था कि सांभर लेक, सांभर झील जो है वो कौन से नदी पे, आ, कौन से राज्य में स्थित है, ये भी क्वेश्चन पूछ दिया गया था। तो जरूर आप पढ़ के जाएं, नदी और उसके बांध से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बहुत सारे। अगला क्वेश्चन है कि सबसे भारी धातु का नाम बताए, तो ये भी जनरल साइंस का क्वेश्चन है। तो सबसे भारी धातु जो है ऑस्मियम है। कौन सा है? ऑस्मियम है। ये राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एनपीसीआई, एनपीसीआई जो कंपनी है उनके सीईओ कौन है? पिछले दिन पूछा गया था आपका कि एक्सिस बैंक के सीईओ कौन है। तो जितने भी बैंक है, जितने भी कंपनियां, चाहे फ्लिपकार्ट हो, आपका अमेजन हो, सबके सीईओ जरूर याद करके जाएं। तो सीईओ ऑफ एनपीसीआई कौन है? तो वह दिलीप असबे हैं। दिलीप असबे ये जो है C N P, एनपीसीआई के सीईओ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, आपके एग्जाम में पूछा गया आज फ़र्स्ट शिफ्ट में कि न्यूटन का कौन सा लॉ, कौन सा नियम रॉकेट की गति के मूल सिद्धांत का निर्माण करता है? तो न्यूटन का सेकेंड लॉ यानी न्यूटन का द्वितीय नियम जो है रॉकेट के गति के मूल सिद्धांत का निर्माण करता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में, मैत्री युद्ध किन देशों के बीच युद्ध हुआ? तो देखिए ये जो युद्ध अभ्यास से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो युद्ध अभ्यास कौन, सैनिक, सैन्य युद्ध अभ्यास जो होते हैं इसको आप जरूर पढ़ के जाएं, इसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो मैत्री युद्ध इंडिया और थाईलैंड इन दो देशों के बीच में हुआ था। अगला क्वेश्चन पूछा गया आज के एग्जाम में आपका फ़र्स्ट शिफ्ट में कि ग्लोबल डाइवर्सिटी अवार्ड किसने जीता? तो global diversity award Salman Khan, actor Salman Khan ने जीता। ये राइट आंसर हो जाएगा। तो देख सकते हैं अवार्ड से कितने क्वेश्चन पूछे जाएगा। हिस्ट्री से एक क्वेश्चन रिपीट किया गया है कि who is the founder of Pratihari dynasty, यानी प्रतिहार डायनेस्टी के, प्रतिहार वंश के संस्थापक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा किंग भोजा, किंग भोजा। इसके पिछले में पूछा गया कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे, यही पूछा गया था, तो अब जरूर ये पढ़ लें। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन है कि किस फिल्म के लिए नरगिस दत्त को नेशनल अवार्ड मिला था? तो नरगिस दत्त को रात और दिन नामक फिल्म के लिए, रात और दिन नामक फिल्म के लिए यहाँ पे इनको नेशनल अवार्ड यानी राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। चलिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था आज के फ़र्स्ट शिफ्ट में कि आंखों का कौन सा हिस्सा रोशनी को अंदर आने देता है? तो आंखों का कॉर्निया जो भाग होता है, कॉर्निया, वो क्या करता है, रोशनी को अंदर आने देता है और हम उसकी वजह से देख पाते हैं, जिसकी वजह से रेटिना पर प्रतिबिंब बनते हैं। ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछ दिया गया कि प्रोपेन का रासायनिक फॉर्मूला क्या है? तो प्रोपेन का रासायनिक फॉर्मूला है सी थ्री एच एट। यहाँ पे कार्बन की संख्या तीन है इसलिए प्रोपेन। अगर आपको पूछ दे ब्यूटेन की संख्या, ब्यूटेन का फॉर्मूला क्या है, तो वो हो जाएगा सी फोर एच एट। अगर कार्बन की संख्या वन है तो हो गया आपका मीथेन, कार्बन का संख्या दो है तो इथेन, तीन है तो प्रोपेन, चार है तो ब्यूटेन, और अगर कार्बन की संख्या पाँच है तो वो हो गया पेंटेन। तो इस हिसाब से जो है किया जाता है। और यहाँ पे प्रोपेन ये जो आ, जो फॉर्मूला होता है उसका होता है यहाँ पे general formula C N H two N plus two. ये हो गया आपका एल्केन ग्रुप का general formula C N H two N plus two. अगर आपको प्रोपेन निकालना तो यहाँ पे थ्री बैठाएंगे तो थ्री, यहाँ पे सिक्स प्लस टू मतलब सी थ्री एच एट, ये फॉर्मूला यहाँ से ऐसे बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे N A H C O three का रासायनिक नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट भी इसका नाम बोला जाता है। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट क्योंकि यहाँ पे बीच में एच है ये बोले, या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट भी आप बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है रशियन रिवॉल्यूशन के पिता कौन थे? तो रशियन रिवॉल्यूशन के पिता व्लादिमीर लेनिन को बोला जाता है, व्लादिमीर लेनिन, ये आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया आज कि महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब शुरू किया था? तो जैसा कि आप सभी को पता है, दांडी मार्च स्टार्ट किए थे महात्मा गांधी जी ने, तो वो 12 मार्च 1930 ईस्वी में किए थे। तो चार ऑप्शन में ये ऑप्शन भी दिया गया था, तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए देश, देश और उसकी राजधानी, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि देश और राजधानी जरूर याद कर लें। आज पूछा गया कि क्रोएशिया की राजधानी क्या है, तो क्रोएशिया एक देश है, उसकी राजधानी ज़ैग्रेब है। क्या है? ज़ैग्रेब है। तो ये आप जरूर याद रख लें। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। आज का अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि अंडे से कौन सा प्रोटीन मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अंडे से ओवेल्ब्यूमिन, ओवेल्ब्यूमिन जो है ये अंडे से ये प्रोटीन मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि पौंडीचेरी के गवर्नर यानी राज्यपाल कौन है? तो पौंडीचेरी के गवर्नर है किरण बेदी, जो कि पहली आईपीएस ऑफिसर, महिला आईपीएस ऑफिसर हुई थी। तो दोस्तों ये थे आज के 4 जुलाई के फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए सारे जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और अपने सारे दोस्तों का शेयर भी जरूर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.